मुरली अमरित की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा मुरली अमरित की धारा है धारा जो देती दुखों से किनारा पूले जीवन में हो जाए शिव बाबा मुरली में समझाए पूले जीवन में हो जाए शिव बाबा ओम शान्ति आज की तारिक है छे नो दो जा चोविस के बाबा के साकार महावाक्य मीठे बच्चे तुम्हारी ये पढ़ाई सौर्स आफ इंकम है इस पढ़ाई से 21 जन्मों के लिए कमाई का परवंद हो जाता है बाबा ने प्रेशन पूछा मुक्ति धा में जाना कमाई है या गाटा बाबा ने उत्तर दिया भक्तों के लिए यह भी कमाई है क्योंकि आदा कलब से शांती शांती मागते आए हैं बहुत मेहनत के बाद भी शांती नहीं मिली अब बाप दोरा शांती मिलती है अर्थात मुक्ति धामे जाते हैं तो यह भी आदा कलब की मेहनत का फल हुआ इसलिए इसे भी कमाई कहेंगे घाटा नही तुम बच्चे तो जीवन मुक्ती में जाने का पुर्शार्थ करते हूँ, तुम्हारी बुद्धी में अभी सारे वर्ल्ड की हिस्ट्री जोगरफी नाच रही है, ओम शांती। मीठे मीठे रुहानी बच्चों को रुहानी बापने यह तो समझाया है कि रूही सब कुछ समझती है, इस समय तुम बच्चों को रुहानी दुनिया में बाप ले जाते हैं। उनको कहा जाता है रोहानी देवी दुनिया, इसको कहा जाता है जिसमानी दुनिया, मनुश्यों की दुनिया, बच्चे समझते हैं, देवी दुनिया थी, वह देवी मनुश्यों की पवित्र दुनिया थी, अभी मनुश्य अपवित्र हैं, इसलिए उन देपताओं का गाहिन पूजन करते हैं, यह समरिती है कि बरोबर पहले जाड में एक ही धरम होगा, बिराट रूप में जाड पर भी समझाना है, इस जाड का बीज रूप उपर में है, जाड का बीज है बाप यानि कि परमपिता परमात्मा, फिर जैसा बीज, वैसा फल, अर्थात, पत्ते निकलते हैं, यह भी वंडर है ना, कितनी छोटी चीज, कितना फल देती है, कितना उनका रूप बदलता जाता है, इस मनुष्य सिष्टी रूप जाड को कोई नहीं जानता, इसको कहा जाता है कलप ब्रिक्ष, इसका बस गीता में ही वर्नन है, सब जानते हैं, गीता ही नंबर वन, धर्म का शास्तर है, शास्तर भी नंबर वार तो होते हैं ना, कैसे नंबर वार धर्मों की सापना होती है, यह भी सिर्फ तुम ही समझते हो, और कोई में भी यह ग्यान होता नहीं, क्योंकि जो सच्चा ग्यान है, वो सिर्फ एक परमपिता परमातमा ही दे सकते हैं, कोई ग अगवान खुद हमें पढ़ा रहे हैं, खुद ग्यान दे रहे हैं, उनका ग्यान तो हमेशा सत्ते ही बोलेंगे, तुम्हारी बुद्धी में है, पहले पहले किस धर्म का जाड होता है, फिर उनमें और धर्मों की बृदी कैसे होती है, इसको कहा जाता है विराट नाटक, देवी देपताओं का जाड अभी नहीं है, और सब टाल टालियां खड़ी हैं, बाकि आदी सनातन देवी देपता धर्म का फांडेशन है, नहीं, यह भी गायन है, एक आदी सनातन देवी देपता धर्म की साफना करते हैं, बाकि और सब धर्म विनाश हो जाते हैं, अभी त जानते हो कितना छोटा सा देवी जाड होगा फिर और सब इतने धर्म होंगे ही नहीं जाड पहले छोटा होता है फिर बड़ा होता जाता है बढ़ते बढ़ते अभी कितना बड़ा हो गया है अभी इनकी आयूपूरी होती है इनसे बनैन ट्री का मिसाल बहुत अच्छा समझा यह भी गीता का ग्यान है, जो बाप तुम्हें समुक बैट सुनाते हैं, जिससे तुम राजाओं का राजा बनते हो, फिर भक्ती मारग में यह गीता शास्तर आदी बनेंगे, यह अनादी ड्रामा बना हुआ है, फिर भी ऐसे ही होगा, यानि कि पांच जार साल बाद फिर ऐस शास्तर, क्रिश्चन और बॉद्धियों का अपना शास्तर होगा, अभी तुमारी बुद्धी में सारे वर्ल्ड की हिस्ट्री, जोगरफी नाच रही है, बुद्धी ग्यान डांस कर रही है, तुम सारे जार को जानगे हो, कैसे कैसे धर्म आते हैं, कैसे बृदी को पाते ह फिर अपना एक दर्म सापन होता है, बाकी खलास हो जाते हैं, गाते हैं ना, ग्यान सुर्य परकटा, अभी बिलकुल अंध्यारा है ना, कितने धेर मुनुश्य हैं, फिर यह इतने सब होंगे ही नहीं, इन लक्षमी नरायन के रज्या में, यह थे नहीं, फिर एक दर्म सापन होना ही है, यह नौलज बाप ही आकर सुनाते हैं, तुम बच्चे कमाई के लिए कितनी नौलज आकर पढ़ते हो, बाप टीचर बनकर आते हैं, तो आदा कलब तुम्हारी कमाई का प्रबंद हो जाता है, तुम बहुत धनवार बन जाते हो, तुम जानते हो, अभी हम पढ़ रहे हैं यह है ही अविनाशी ग्यान रतनों की पढ़ाई भक्ती को अविनाशी ग्यान रतन नहीं कहेंगे भक्ती में मिनुष्य जो कुछ पढ़ते हैं उनसे घाटा ही होता है रतन नहीं बनते ग्यान रतनों का सागर एक बाग को ही कहा जाता है बाकी वह है भक्ती उसमें एम अब्जेक्ट है नहीं, कमाई है नहीं, कमाई के लिए तो स्कूल में पढ़ते हैं, फिर भक्ती करने के लिए गुरू के पास जाते हैं, कोई जवानी में गुरू करते हैं, कोई भुडापे में गुरू करते हैं, कोई छोटे पन में ही सन्यास ले लेते हैं, कुम्ब के मि पर कितने धेर आते हैं सात्यूग में तो यह कुछ भी नहीं होगा तुम बच्चों की समरिती में सब बातें आ गई हैं रचता और रचना के आदी मद्यांत को तुम जानगे हो उन्होंने तो कलब की आयू हुई वड़ी कर दी है इश्वर सरब्यापी कह दिया है ज्यान का प करना होती जाती है बैटरी भरती जाती है ग्यान से है कमाई भक्ती से है घाटा टाइम पर जब घाटे का समय पूरा होता है तो फिर बाप कमाई कराने आते हैं मुक्ती में जाना बह भी कमाई है शांती तो सब मांगते रहते हैं शांती देवा कहने से बुद्धी बाप तर प्रंतु वे कैसे होगी ये किसको भी पता नहीं है शांती धाम सुख धाम अलग होते हैं ये भी नहीं जानते हैं जो पहला नंबर है उनको भी कुछ पता नहीं था अभी तुमको सारी नौलज है तुम जानते हो हम इस कर्मशित्र पर कर्म का पाठ बजाने आए हैं, कहां से आए हैं ब्रह्म लोक से, निराकारी दुनिया से आए हैं, इस आकारी दुनिया में पाठ बजाने, हम आत्मा दूसरी जगे की रहने वाली हैं, यहां यह पांच तत्वों का श्रीद रहता है, श्र अभी तुम ऐसे नहीं कहेंगे कि इस डरामा के अदि मद्यांत को हम नहीं जाथे हैं. आगे नहीं जानते थे अपने बाप को अपने घर को अपने रूप को यथातरिती नहीं जानते थे अभी जानते हैं. आत्मा कैसे पाठ भजाती रहती है, सिम्रिती आई है, पहले सिम्रिती नहीं थी, तुम जानते हो सचा बाप ही सच सुनाते हैं, जिससे हम सच खंड के मालिक बन जाते हैं, सच के उपर भी सुखमनी में हैं, सच कहा जाता है सच खंड को, देपताएं सब सच बोलने वाले होते हैं, सच सिखलाने वाला है बाप, उनकी महमा देखो कितनी है, गाई हुई महमा तुमको काम में आती है, शिप बाबा की महमा करते हैं, वहीं जाड के आदी मद्य अंत को जानते हैं, सच बाप सुनाते हैं तो तुम बच्चे सचे बन जा भारत सच खंड था नमबर वन उच्टे उच्ट तीरत भी यह है क्योंकि सरव की सदकती करने वाला बाप भारत में ही आते हैं जो भगवान हैं हमें पढ़ाने के लिए सिर्फ भारत में ही आते हैं एक धर्म की साबना होती है बाकी सब का विनाश हो जाता है बाप ने समझाया है सुक्षम बतन में कुछ है नहीं यह सब शक्षतकार होते हैं भक्ती मार्ग में भी शक्षतकार होता है शक्षतकार नहीं होता तो इतने मंदिर आधी कैसे बनते हैं पूजा क्यों होती शक्षतक करते हैं फील करते हैं ये चतिन्य थे बाब समझाते हैं भक्ति मार्ग में जो कुछ मंदिर आदी बनते हैं जो तुमने सुना देखा है वे सब रपीड होगा चक्कर फिरता ही रहता है ग्यान और भक्ति का खेल बना हुआ है हमेशा कहते हैं ग्यान भक्ति विराग्य फिर कुछ नहीं जानते, बाब बैड समझाते हैं, ग्यान है दिन, भक्ती है रात, विराग्या है रात का, फिर दिन होता है, भक्ती में है दुख, इसलिए उसक का विराग्या, सुख का तो विराग्या नहीं कहेंगे, सन्यास आदी भी दुख के कारण लेते हैं, समझते हैं पवित्तरता में सुख है, इसलिए इस्तरी को त्याग चले जाते हैं, आज कल तो धनवान भी बन गए हैं, क्योंकि संपन्ती विगर्टो सुख मिलना सके, माया वार कर जंगल से फिर शहर में ले आती है, बुवेका अन और राम कृषण भी दो बड़े सन्यासी होकर गए हैं, सन्यास की तागत राम कृषण में थी, बक्की भक्ती का समझाना करना वह बवेका अनंद का था, दोनों की पुस्तके हैं, पुस्तक जब लिखते हैं तो एकागर चित को बैठ लिखते हैं, राम कृषण जब अपनी वायोग्राफी बैठ लिखते थे तो शिशे को भी कहा तुम जाकर दूर बैठो था बहुत तीखा कड़ा सन्यासी नाम भी बहुत हैं बाप ऐसे नहीं कहते कि इस्तरी को मा कहो बात तो कहते हैं उनको भी आतमा समझो आतमाएं तो सब भाई भाई हैं सन्यासियों की बात मा की बैठ बढ़ाई की है ये ग्यान का रास्ता है विराग्या की बात अलग है विराग्या में आकर इस्तरी को मा समझा माता अक्षर में क्रिमिनल आई नहीं होगी बहन में भी क्रिमिनल दिश्टी जा सकती है, माता में कभी खराब ख्याल नहीं जाएंगे, बाप की बच्ची में भी क्रिमिनल दिश्टी जा सकती है, मां से कभी नहीं जाएगी सुन्यासी इस्तरी को मा समझने लगा उनके लिए ऐसे नहीं कहते कि दुनिया कैसे चलेगी पैदाइस कैसे होगी वह तो एक को विरागय आया मा कह दिया उनकी महमा देखो कितनी है यहां बेहन भाई कहने से भी बहुतों के दिश्टी जाती है इसलिए बाबा कहते हैं भाई भाई समझो यह है ग्यान की बात वह है एक की बात यहां तो प्रजा पिता ब्रम्मा की सम्तान धेर भाई बेहन है ना बाब बैड सब बाते समझाते है यह भी तो शास्तर आदी पड़ा हुआ है वह धरम ही अलग है निवर्ती मारका सिर्फ पुर्षों के लिए है वह है अदका विराग्या है तुमको तो सारी बेहत की दुनिया से विराग्या है संगम पर ही बाप आकर तुमें बेहत की बाते समझाते हैं अभी इस पुरानी दुनिया से विराग्या करना है यह बहुत पतीद चीची दुनिया है, यहां शरीर पावन हो न सके, आत्मा को नया शरीर सत्युग में ही मिल सकता है, बल यहां आत्मा पुवित्र बनती है, प्रंतु शरीर फिर भी अपुवित्र रहता है, जब तक कर्मातित वस्ता हो, सोनने में खाद परती है, तो जेवर भी खाद बाला बनता है, खाद निकल जाए तो जेवर भी सच्चा बनेगा, इन लक्षमी नरायन की आत्मा और शरीर दोनों सतों परदान है, तुम्हारी आत्मा और शरीर दोनों ही तमों परदान काले हैं, आत्मा काम चिता पर बैठ काली बन गई है, बाप कहते हैं, फिर नहीं, सब कामचिता पर बैठ पतीत बन पड़े हैं, इसलिए राखी बंदवाई जाती है कि पावन बनने की प्रतिग्या करो, बाब कहते हैं, हम आत्माओं से बात करते हैं, मैं आत्माओं का बाप हूँ, जिसको तुम याद करते आए हो, बाबा आओ, हमको सुखदाम में ल कामचिता पर बैठ काले, तमो परदान हो गए हो, जब मैं आया हूँ, कामचिता से उतार, ग्यानचिता पर बिठाने के लिए, अब पवित्तर बन स्वरग में चलना है, बाब को याद करना है, बाब कशिश करते हैं, बाबा के पास योगल आते हैं, एक कशिश होती है, नहीं होती, पुर्ष ने फट से कह दिया, हम इस अंतिम जर्म से पवित्तर रहेंगे, कामचिता पर नहीं चड़ेंगे, ऐसे नहीं कि निश्चे हो गया, निश्चे अगर होता तो बेहत बाब को पत्तर लिखते हैं, कनेक्शन में रहते हैं, सुना हैं पवित्तर रहते हैं अपने धंदे आदी में ही मस रहते हैं, बाब की याद ही कहा है, ऐसे बाब को तो बहुत याद करना चाहिए, इस तरी पुर्ष का आपस में कितना प्यार होता है, पती को कितना याद करती है, बेहत के बाब को तो सबसे जासी याद करना चाहिए, गायन भी है ना, प्यार क परो चाहे ठुकराओ, हम हाथ कभी नहीं छोडेंगे, ऐसे नहीं यहां आकर रहना है, वे तो फिर सन्यास हो गया, घर बार छोड यहां आकर रहे, तुमको तो कह जाता है, गरस विवार में रहते पवित्तर बनो, यह पहले तो भटी बननी थी, जिस से इतने तैयार हो निकले उनका भी बहुत अच्छा बरतांत है, जो बाब का बनकर अंदर, यानिकी यग में रह करके रुछानी सर्विस नहीं करते, वह जाकर दातास्यां बनते हैं, फिर पिछाडी में नंबर वार पुर्शान सार ताज मिल जाता है, उन्हों का भी घराना होता है, परजा में नही आ सकते, कोई बाहर का आए अंदर वाला नहीं बन सकता, भल भाचारी बाहर वालों को कभी अंदर आने नहीं देते हैं, यह सब समझने की बाते हैं, ग्यान है सैकिन का, फिर बाब को ग्यान का सागर, क्यों कहा जाता है, समझाते ही रहते हैं, पिछाडी तक समझाते ही रहे जब राजदाने सापन हो जाएगी तुम कर्माति तवस्था में आ जाएगी फिर ग्यान पूरा हो जाएगा है सैकिंड की बात प्रंतु फिर समझाना पड़ता है हद के बाप से हद का बरसा बेहद का बाप बिशप का मालिक बना देते हैं तुम सुखधाम में जाएगे तो बाकी सब शांती धाम में चले जाएगे वहां तो है ही सुखी सुख यह तो खातरी है बाप आए हैं हमें नई दुनिया के मालिक बन रहे हैं राज योग की पढ़ाई से अच्छा मीठे मीठे सिकलदे बच्चों प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मो हम रुखानी बच्चों की रुखानी बादा को शर्दा भरी प्रेम भरी नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा इस मीठी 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 मुरली के लिए दारना के लिए मुक्खे साथ नमबर एक इस पतीत छीची दुनिया से बेहत का विराग्या रख, आत्मा को पावन बनाने का पूरा-पूरा पुर्शाद करना है, एक बाप की ही कशिश में रहना है, नमबर दो, ग्यान की धारना से अपनी बैटरी भरनी है, ग्यान रत्नों से स्वरक को धनवान बनाना है, अभी कमाई का समय है, इसलिए घाटे से बचना है, वर्दान सत्गुरू परमपिता परमात्मा जी का ग्यान रत्नों को धारन कर, व्यर्थ को समापत करने वाले खोली हंस भाव, खोली हंस की दो विशिश ताई है, एक है ग्यान रत्न चुगना, और दूसरा निरने शक्ति दवरा, दूद और पानी को अलग करना, दूद और पानी का अर्थ है, समर्थ और व्यर्थ का निरने, व्यर्थ को पानी के समान कहते हैं और समर्थ को दूद समान, तो व्यर्थ को समापत करना अर्थात होली हंस बनना, हर समें बुद्धी में ग्यान रत्न चलते रहें, मनन चलता रहे तो रत्नों से भरपूर हो आएंगे स्लोगन सदा अपने स्रेष्ट पोजीशन में सितित रहे आप पोजीशन को समापत करने वाले ही विजय आत्मा है ओम शान्ति